Hello viewers, welcome to my channel StUdY MeNToR। आज हम StUdY MeNToR में RANGLA PUNJAB BOOK का पार्ट 4 करने जा रहे हैं। इसमें हमने 3 पार्ट पहले कर लिए हैं, अब हम पार्ट 4 करने जा रहे हैं। ये आपके पंजाब के एग्ज़ाम लेवल में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये जल्दी आने वाला है पंजाब में पीपीएससी का एग्ज़ाम, पीसीएस एग्ज़ाम और भी जो पंजाब के एग्ज़ाम आने वाले हैं, जो आ चुके हैं, उन सब में ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट किया है, वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वो क्वेश्चन तो डायरेक्ट कितनी बार कितनी बार एग्ज़ाम में आए हुए हैं। अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो जो इसके 3 पार्ट बन चुके हैं और PUNJAB GK वो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले उन्हें देख लें ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाएगा ये क्वेश्चंस पंजाब लेवल में कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह से स्टडी से रिलेटेड या कोई नई रिक्रूटमेंट आती है उससे रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन आती रहे, आपको इन सब के बारे में पता चलता रहे। ठीक है, आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक ये वीडियो पहुंच। अब हम करने जा रहे हैं RANGLA PUNJAB BOOK का पार्ट 4। आज हम जो पार्ट करने जा रहे हैं RANGLA PUNJAB BOOK का, उसमें हम सीएम एंड गवर्नर पंजाब के जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और प्रेसिडेंट रूल कितनी बार लगा है पंजाब में, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये वाले क्वेश्चन जो मतलब सीएम 1947 टू टिल डेट तक, ठीक है, गवर्नर भी 1947 टू टिल डेट तक अब तक कौन है, इन सब के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज के हमारे लेक्चर पार्ट 4 में। जो मैं आज करवाने जा रही हूँ वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, करेंगे वही जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। प्रेसिडेंट रूल कितनी बार लगा, कौन से टाइम में लगा, ठीक है, ये वाले सारे क्वेश्चन आज हम करेंगे। अब हम डिटेल में चलते हैं। ठीक है, हमारे पास सबसे पहले आता है सीएम ऑफ पंजाब। ठीक है, पंजाब में सीएम, ये पुराना डाटा है। Current CM of Punjab is captain Amarinder Singh. आप सभी को पता ही होगा करंट सीएम कौन है हमारे, कैप्टन अमरिंदर सिंह। ठीक है, ये डाटा भी पूछा जा सकता है। अब हम इन सबको डिटेल में कितनी बार प्रेसिडेंट रूल लगा, ठीक है, ये सारा आपके पास कब कब लगा, ये सारा आज डाटा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। करेंगे वही जो एग्ज़ाम लेवल से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले तो है important is first CM of Punjab is doctor Gopichand Bhargava. कब बने थे? फिफ्टींथ अगस्त 1947। कब तक? थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 1949। कौन सी पार्टी से बिलोंग करते थे? That is Congress. ये पूछा जा सकता है। फर्स्ट तो आप अच्छे से क्लियर कर लो कब तक, किस डेट से स्टार्ट हुए थे, ये तो आपको पता ही होगा कि फिफ्टींथ ऑफ अगस्त से मतलब अपना देश आज़ाद हुआ था, तब से लेकर ये थर्टींथ ऑफ अप्रैल 1949 तक, मीन्स टू ईयर के नियर अबाउट तक ये रहे थे doctor Gopichand Bhargava. Very very important. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है second CM of Punjab is Bhimsen Sachar. ठीक है, थर्टीन्थ अप्रैल 1949 से एटीन्थ ऑफ अक्टूबर 1949, ये भी कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते थे। थर्ड नंबर पर फिर हमारे पास आ जाते हैं डॉक्टर गोपीचंद भार्गवा, ये फिर एटीन्थ ऑफ अक्टूबर 1949 से जून 20 1951 कांग्रेस। ये पीसीएस के एग्ज़ाम लेवल से ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उसमें ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ठीक है, ये मतलब अगर आप सोचें कि पटवारी या जो नॉर्मल एग्ज़ाम पेपर होते हैं उनमें इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, उसमें प्रेसिडेंट रूल इम्पोर्टेंट है, फर्स्ट नेम ऑफ मतलब फर्स्ट जो सीएम रहे हैं उनके बारे में पूछा जा सकता है, या जैसे 66 में अपना जो पंजाब था वो डिवाइड हुआ था, उसके बाद पहली बार कौन बने थे, इस तरह से उसमें ये वाले क्वेश्चन वो अलग से मैं आपको बता दूंगी कि जो सिंपल एग्ज़ाम में कौन-कौन से इम्पोर्टेंट है और पीसीएस एग्ज़ाम में तो ये सारा का सारा डाटा आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये किसी तरह से भी क्वेश्चन घुमाकर, किसी तरह से भी नंबरिंग में कि जैसे इस तरह से पूछा जा सकता है ट्वेल्थ सीएम ऑफ पंजाब कौन से थे, तो लक्ष्मण सिंह गिल, इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, या वो कितने टाइम तक रहे ईयर्स में, ये इस तरह से पूछ सकते हैं। मतलब ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर पीसीएस एग्ज़ाम। अब हम बात करते हैं फोर्थ टाइम जब ये थे, ये प्रेसिडेंट रूल लगा था जून 20 1951 से अप्रैल ऑफ 17 1952 तक। फर्स्ट टाइम पंजाब में ये क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है, फर्स्ट टाइम पंजाब में प्रेसिडेंट रूल कब लगा? That is on twentieth June 1951। Very very important question for all Punjab exam के लिए। प्रेसिडेंट रूल पंजाब में कब लगा? When was the president rule in Punjab first time? That is twentieth June 1951 to April 17 1952। Very very important. अब मैं आपको बता दूं, ये इस तरह से भी पूछा जा सकता है, जब प्रेसिडेंट रूल फर्स्ट टाइम लगा उस टाइम गवर्नर कौन थे? उस टाइम पंजाब के गवर्नर कौन थे? चंदूलाल माधव दास त्रिवेदी, जो कि हमारे फर्स्ट गवर्नर हैं पंजाब के। That is very very important. जब हमारे पंजाब में फर्स्ट प्रेसिडेंट रूल लगा, जो कि कब लगा? जून 20 1951 टू अप्रैल 17 1952 में, उस टाइम पंजाब के गवर्नर कौन थे? चंदूलाल माधवलाल, चंदूलाल माधवदास त्रिवेदी, वो ही हमारे फर्स्ट गवर्नर थे पंजाब के। ठीक है, इस तरह से नंबरिंग में पूछा जा सकता है कि मतलब जो प्रेसिडेंट रूल लगा तो कौन से गवर्नर थे, फर्स्ट थे, सेकंड थे, थर्ड थे, इस तरह से ऑप्शन में हो सकता है। तो ये हमारे फर्स्ट गवर्नर थे। अब फिफ्थ हमारे पास जो हैं वो हैं भीमसेन सचर। ये कब सीएम बने थे? फिफ्टींथ, सेवनटीन्थ अप्रैल 1952 से जनवरी ट्वेंटी थर्ड 1956। ये भी कांग्रेस के ही थे, twenty third January 1956। Six is Pratap Singh Kairon, ये भी इम्पोर्टेंट है। प्रताप सिंह कैरो ये twenty third of January 1956 से ट्वेंटी फर्स्ट जून 1964 तक कांग्रेस। ठीक है, कांग्रेस ये 8 साल तक रहे थे, 1956 टू 1964, 8 इयर्स। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है seven, seven CM of Punjab is Gopi Chand Bhargava. ये बने थे ट्वेंटी फर्स्ट जून 1964 से सिक्स जुलाई 1964 तक। ठीक है, कांग्रेस के थे। और eight CM is Ram Kishan, seventh July 1964 से fifth July 1966, that is also from Congress party. ठीक है, और that is very very important, president rule लगा था जुलाई फिफ्थ 1966 टू नवंबर 1966 ये लगा था जब हमारा मतलब हरियाणा और एचपी हमसे जब डिवीज़न हुआ था तो उस वजह से प्रेसिडेंट रूल लगा था जू, जुलाई फिफ्थ 1966 से नवंबर 1966, जब हमारा पंजाब डे भी मनाया जाता है फर्स्ट नवंबर को, ठीक है। और ये डेट कितनी बार एग्जाम्स में पूछी भी गई है कि जब डिवाइड हुआ था हरियाणा और हिमाचल प्रदेश से पंजाब, वो कब फाउंड हुआ था? नवंबर 1966 से। और न्यू पंजाब इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, new Punjab established in one first of November 1966, ठीक है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Giani Gurmukh Singh Musafir, first November 1966 to March 8 1967, Congress party से बिलोंग करते थे ये, इसलिए क्योंकि जब न्यू पंजाब बना उसके बाद हमारे फर्स्ट सीएम कौन बने, जैसे सीधा सीएम पूछ लेते हैं आफ्टर इंडिपेंडेंस तो डॉक्टर गोपीचंद भार्गवा, न्यू पंजाब जब बना तो ज्ञानी गुरमुख सिंह मुसाफिर। ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया है पंजाब जीके में, आप मेरे जो मैंने आपके लिए क्वेश्चंस बनाए थे उसमें जो मैंने आपको क्वेश्चंस करवाए हैं उसमें भी मैंने आपको ये क्वेश्चन करवाया है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास justice Gurnam Singh, that is 11 CM of Punjab, March 8 1967 to till 25 November 1967। ये फर्स्ट टाइम जब Shiromani Akali Dal, that is also very important, first Shiromani Akali Dal के सीएम कौन बने? जस्टिस गुरनाम सिंह। शिरोमणि अकाली दल पार्टी के सीएम फर्स्ट टाइम कौन बने? Justice Gurnam Singh, that is eighth of March 1967 to November 25 1967। Very very important, मैं आपको बता रही हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। Next is Lachhman Singh Gill, November 25 1967 to 23 of August 1968, ये भी शिरोमणि अकाली दल से बने। और ये दोबारा हमारे, उम, प्रेसिडेंट रूल लगा, that is on August 23 1968 से फरवरी 17 1969, ठीक है। 14 CM of Punjab is justice Gurnam Singh, ठीक है। Fourteen CM of Punjab justice Gurnam Singh is seventeenth February 1969 से twenty seventh March 1970 Shiromani Akali Dal party से बिलोंग करते थे। प्रकाश सिंह बादल कब फर्स्ट टाइम बने? That is also very important. Prakash Singh Badal first time CM कब बने? That is twenty seventh March 1970 को बने। ट्वेंटी सेवन्थ मार्च 1970 को Prakash Singh Badal first first time CM बने। शिरोमणि अकाली दल पार्टी से बिलोंग करते हैं। That is June fourteen June 1971 till date तक रहे, रहे ये। उसके बाद दोबारा प्रेसिडेंट रूल लगा, ठीक है, कब लगा? June fourteen 1971 to March 1972 तक, ठीक है। अब उसके बाद अब वेरी इंपॉर्टेंट ज्ञानी जैल सिंह, ज्ञानी जैल सिंह हमारे सीएम बने, that is seventeenth March 1972 to thirty thirtieth of April 1977, पूरे फाइव इयर्स के लिए, ठीक है। ज्ञानी जैल सिंह मार्च 1772 से लेकर थर्टीएथ अप्रैल 1977। अब आपको मैं बता दूं, एक तो जो डॉक्टर, एक तो प्रताप सिंह कैरो जो सिक्स नंबर पे हैं, प्रताप सिंह कैरो, इनका जो था एट ईयर का था, ठीक है, मतलब जो ये सीएम बने थे एट ईयर के लिए बने थे, 1956 टू 1964 तक। और एक जो हैं ज्ञानी जैल सिंह, ये फाइव ईयर के लिए बने थे, ठीक है। इम्पोर्टेंट हैं ये क्वेश्चंस, आपको ये कर, याद करना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट है, दोबारा प्रेसिडेंट रूल लगा 1977 में, thirtieth April 1977 to June 20 1977 तक, ठीक है। अब प्रकाश सिंह बादल दोबारा सीएम बने twentieth June 1977 to February 17 1980, ठीक है। ये शिरोमणि अकाली दल ये हमने कर लिया। प्रेसिडेंट रूल दोबारा लग गया 1980 में फिफ्टीन फरवरी को टू जून 6 1980। उसके बाद Darbara Singh, that is from Congress, June 6 1982, tenth of October 1983। फिर प्रेसिडेंट रूल लग गया अक्टूबर 10 1983 से सितंबर 29 85, ठीक है। अब यहाँ से लेकर total seven times president rule लग गया, one two three four five six seven, ठीक है। यहाँ से सेवनटीन सेवन टाइम्स प्रेसिडेंट रूल लग गया। अब देखते हैं आगे। अब सुरजीत सिंह बरनाला 29 सितंबर 1985 से जून 11 1987, ठीक है, दोबारा प्रेसिडेंट रूल लग गया जून 11 1987 से टिल 25 फरवरी 1992। ये है एट्थ टाइम। टोटल पंजाब में एट टाइम प्रेसिडेंट रूल लगा है। ठीक है, कितने बार ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। प्रेसिडेंट रूल पंजाब में कितने टाइम लगा है? एट टाइम लगा है। Very very important question, direct पूछा जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है बेअंत सिंह सीएम बने थे 25 फरवरी 1992 से 31 अगस्त 1995, कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते थे। हरचरण सिंह बराड़ 31 ऑफ अगस्त 1995 से जनवरी 21 1996, ये भी कांग्रेस पार्टी से ही बिलोंग करते थे। Rajindra Kaur Bhattal, that is also very important, 21 January 1996 से 12 फरवरी 1997 कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते थे, करती थी। ठीक है, Prakash Singh Badal that is 12 February 1997 से 2002, ये 5 ईयर। ठीक है, that is Shiromani Akali Dal. ठीक है, ट्वेल्थ फरवरी से ट्वेंटी सिक्स फरवरी तक। Amarinder Singh, captain Amarinder Singh, that is twenty six February 2002 से मार्च 2005, ये फिर 5 इयर्स के लिए। ठीक है, फिर Prakash Singh Badal first of March 2007 से 2012 तक। ठीक है, उसके बाद प्रकाश सिंह बादल दोबारा इनका 12 के बाद ये अब 17 तक, 2017 तक। ठीक है, उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह मार्च 2017 से टिल प्रेजेंट। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है मेरा लिखा हुआ तो मैं आपको बोल के बता रही हूँ, तो आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, थोड़ा सा क्लियर करके लिख देती हूँ। That is captain Amarinder Singh 2017 to till date. ठीक है, अब क्लियर हो गया। ठीक है, ये सारे सीएम, प्रेसिडेंट रूल, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। और एक क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, प्रकाश सिंह बादल जो हैं, प्रकाश सिंह बादल वो कितने टाइम इन्होंने अपना रूल किया है, सीएम कितने बार बने हैं। जो प्रकाश सिंह बादल हैं वो कितनी बार पंजाब में सीएम बने हैं, तो मैं आपको बता दूं, फर्स्ट टाइम 1970 में बने थे, सेकंड टाइम 1977 में, ठीक है, उसके बाद थर्ड टाइम बने थे 1997 में, फोर्थ टाइम 2007 में, फिफ्थ टाइम 2012 में। अगर पूछा जाए कि प्रकाश सिंह बादल सीएम कितने टाइम बने हैं, तो 5 टाइम, ठीक है। प्रेसिडेंट रूल कितने टाइम लगा है, दैट इज 8 टाइम। ये क्वेश्चन पंजाब के एग्ज़ाम लेवल से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप इनको अच्छे से क्लियर कर लेना, अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है। अब हम नेक्स्ट करते हैं गवर्नर्स ऑफ पंजाब, ठीक है। First very important Chandulal Madhavlal Trivedi, that is fifteenth of August 1947 से इलेवेंथ मार्च 1953, ठीक है। इसी में जो हमारा फर्स्ट प्रेसिडेंट रूल लगा था वो इन्हीं के टाइम में लगा था। सेकंड कौन थे हमारे governor is sir Chandeshwar Prasad Narayan Singh. Chandeshwar Prasad Narayan Singh eleventh March 1953 to fifteen September 1958, ठीक है। जो ये गवर्नर हैं ये जो पंजाब के पीसीएस एग्ज़ाम के लेवल से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। जो गवर्नर हैं ये पंजाब के पीसीएस एग्ज़ाम लेवल में आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इस सीएम और गवर्नर में से एक या दो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आ सकते हैं, ठीक है। हमारे पास जो है third governor is Narahar Vishnu Gadgil, ठीक है, 15 सितंबर 1958 से लेकर 1 अक्टूबर 1962 तक। Pattom Thanu Pillai, that is fourth governor of Punjab, 1 October 1962 से लेकर 4 मई 1964 तक, ठीक है। उसके बाद है हमारे fifth governor Hafiz Muhammad Ibrahim. Hafiz Muhammad Ibrahim that is fourth May 1964 से 1 सितंबर 1965 तक। Sardar Ujjal Singh that is 1 September 1965 से लेकर twenty six of June 1966 तक। धर्मवीर 27 जून 1966 से लेकर 1 जून 1967 तक।
ये जब हमारा जो प्रेसिडेंट रूल लगा था धर्मवीर उस टाइम हमारे गवर्नर थे। Mehar Singh that is first June 1967 से लेके सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर 1967 तक। उसके बाद DC Pawte, DC Pawte sixteenth October 1967 to twenty first May 1973। Tenth governor कौन बने? That is Mahendra Mohan Chaudhary. Tenth governor is Mahendra Mohan Chaudhary. Twenty first May 1973 से लेकर फर्स्ट सितंबर 1977। उसके बाद रंजीत सिंह नरूला जी बने हमारे इलेवेंथ गवर्नर। रंजीत सिंह नरूला हमारे इलेवेंथ गवर्नर बने फर्स्ट सितंबर 1977 से लेकर ट्वेंटी फोर्थ सितंबर 1977 तक। जय जयसुख लाल हथी, ठीक है, ये ट्वेंटी फोर्थ सितंबर 1977 से ट्वेंटी सिक्स अगस्त 1981 तक। अमीनुद्दीन अहमद खान, अमीनुद्दीन अहमद खान ट्वेंटी सिक्स अगस्त 1981 से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 1982 तक। Marri Chenna Reddy, Marri Chenna Reddy that is twenty first April 1982 से लेकर सेवन्थ फरवरी 1983 तक। उसके बाद S S Sandhawalia, S S Sandhawalia fifteenth governor of Punjab that is seventh February 1983 से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 1983 तक। अनंत प्रसाद शर्मा सिक्सटीन्थ गवर्नर बने। अनंत प्रसाद शर्मा, ये नंबरिंग में पूछे जा सकते हैं कि सिक्सटीन्थ गवर्नर ऑफ पंजाब के कौन बने, that is Anant Prasad Sharma. Twenty first February 1983 से टेंथ अक्टूबर 1983 तक। ये आपको इस तरह से सारा डाटा क्लियर करना पड़ेगा, अदरवाइज ये नंबरिंग डायरेक्ट आप याद कर लो, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं किसी भी एग्जाम में कि sixteen fifteenth of governor of Punjab कौन बने। ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। Bhairab Dutt Pandey seventeenth governor of Punjab कब बने? एटीन्थ अक्टूबर 1983 से थर्ड जुलाई 1984 तक। सत्रह वाला thirteen three third July 1984 से फोर्टीन्थ मार्च 1985 तक। अर्जुन सिंह नाइनटीन्थ गवर्नर बने हमारे पंजाब के fourteenth March 1985 to fourteenth November 1985 तक। Hokishe Sema that is fourteenth November 1985 to twenty six November 1985 तक। Shankar Dayal Sharma twenty six November 1985 to second April 1986। Siddharth Shankar Rai that is second April 1986 से लेकर एट दिसंबर 1989 तक। Nirmal Mukherjee that is eight December 1989 से लेकर फोर्टीन जून 1990 तक। Virendra Verma eighty Twenty fourth Virendra Verma twenty fourth governor बने फोर्टीन जून 1990 से लेकर एटीन्थ दिसंबर 1990 तक। ठीक है, general Om Prakash Malhotra, Om Prakash Malhotra twenty fifth governor of Punjab eighteen December 1990 से लेकर सेवन्थ अगस्त 1991 तक रहे। नेक्स्ट हमारे पास हैं twenty six governor of Punjab Surendra Nath, जो कि बने सेवन अगस्त 1991 से लेकर नाइन्थ जुलाई 1994 तक। Twenty seventh governor of Punjab Sudhakar Panditrao Kurdukar, that is ten July 1994 से लेकर 18 सितंबर 1994 तक। Lieutenant general B K N Chhibber 18 सितंबर 1994 से लेकर 27 नवंबर 1999 तक। Lieutenant general J F R Jacob कब बने? 27 नवंबर 1990 से लेकर 1999 से लेकर 88 मई 2003 तक। Om Prakash Verma that is thirtieth governor of Punjab. Om Prakash Sharma that is thirtieth governor of Punjab eight May 2003 से लेकर थर्ड नवंबर 2004 तक। Akhlaqur Rahman Kidwai third November of two thousand third November two thousand four से लेकर सिक्सटीन्थ नवंबर 2004 तक। General Sunit Francis Rodrigues Rodrigues sixteen November 2004 से लेकर ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 2010 तक। Shivraj Patil that is twenty second January 2010 से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015 तक। कप्तान सिंह सोलंकी 21 जनवरी 2015 से लेकर ट्वेंटी सेकेंड अगस्त 2016 तक। ठीक है, ट्वेंटी सेकेंड अगस्त 2016 तक बने थे कप्तान सिंह सोलंकी। उसके बाद कौन बने? वीपी सिंह बदनौर बडनौर। उसके बाद कौन बने? वीपी सिंह बदनौर। कब बने? Twenty second August 2016 to till date, अब तक यही है, टिल प्रेजेंट। ठीक है, कौन बने? Badnore, VP Singh Badnore twenty second August 2016 से लेकर टिल प्रेजेंट तक। I think आपको ये सारे गवर्नर जो गवर्नर की लिस्ट है, ठीक है, सीएम, प्रेसिडेंट रूल कितनी बार लगा, प्रकाश सिंह बादल जी कितनी बार सीएम बने, ठीक है। जो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैंने आपको सारे करवा दिए हैं। ये पीसीएस एग्जाम लेवल से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने आज आपको करवाए हैं। जो इम्पोर्टेंट पंजाब के पटवारी के लिए या और जो पंजाब के एग्ज़ाम के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो भी मैंने आपको बता दिए कि ये सिंपल किसी भी एग्ज़ाम के में पूछे जा सकते हैं। और जो पीसीएस में थोड़ा हाई लेवल की जीके आती है उस उस लेवल से भी मैंने आपको आज क्वेश्चंस करवा दिए हैं कि किस तरह से क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। I think आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। Thank you.